नमस्कार दोस्तों, मैं मनीष शर्मा। तो आज आपके लिए लेके आया हूं Banaas नदी। तो आपको पता ही है कि Rajasthan के जो भी एग्जाम होते हैं उनमें एक नदियों के संदर्भ में जो क्वेश्चन आते हैं या तो Chambal नदी से आते हैं या फिर आपके Banaas नदी से। आजकल जो पेपर चल रहे हैं उनमें क्वेश्चन पूछे हुए हैं। तो आज अपन इंपोर्टेंट जो नदी है और उस नदी का नाम क्या है दोस्तों, तो उसको कहते हैं अपन Banaas नदी। Banaas नदी। तो Banaas नदी के संदर्भ में बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन पूछता है। सबसे पहले Banaas नदी के बारे में एक तो जो क्वेश्चन पूछने वाला है, एक पूछता है इसका प्रवाह क्षेत्र। एक जो क्वेश्चन है वो पूछेगा आपका प्रवाह क्षेत्र के संदर्भ में। एक पूछेगा कि इस नदी पर कौन-कौन से बांध बने हुए हैं, बांध या परियोजनाएं। और एक इसके संदर्भ में पूछेगा इसकी सहायक नदियां, सहायक नदियां। और एक आता है कि इस नदी पर सर्वाधिक क्या होते हैं, त्रिवेणी संगम। तो त्रिवेणी संगम भी बहुत बार पेपर में पूछे हैं कि सर्वाधिक त्रिवेणी संगम कौन सी नदी के अंतर्गत होते हैं, तो वो दोस्तों कौन सी नदी के अंतर्गत होते हैं, तो वह नदी आपकी Banaas नदी। तो सबसे पहले अपन Banaas नदी को एक मैप के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। तो जो Banaas नदी है दोस्तों, कौन सी नदी है? Banaas नदी। Banaas नदी। अभी जो एग्जाम हुए थे Rajasthan लेवल के, जो टीचर वाले रीट वाले एग्जाम हुए उनमें पूछा था कि Banaas नदी का उद्गम स्थल कहां से। तो दोस्तों इसका उद्गम स्थल पूछा हुआ है। तो सबसे पहले बात करेंगे अपन कि इसका उद्गम स्थल कौन सा है। तो इसका उद्गम स्थल है, उद्गम स्थल है खमनौर की पहाड़ियां, खमनौर की पहाड़ी, और ये आती हैं आपकी Rajsamand में। तो अगर आपसे पूछ ले कि Banaas नदी का उद्गम स्थल कहां से है दोस्तों, तो ये है आपका खमनौर की पहाड़ियां Rajsamand से है। और खमनौर की पहाड़ियों के संदर्भ में अगर क्वेश्चन पूछता है कि खमनौर की पहाड़ियां क्यों प्रसिद्ध हैं, तो आपको पता होगा यहाँ पर सबसे ज्यादा Rajasthan में चंदन के वृक्ष पाए जाते हैं। Rajasthan में सर्वाधिक चंदन के वृक्ष कहां से पाए जाते हैं दोस्तों, तो वो पाए जाते हैं आपके खमनौर की पहाड़ियों से। और भारत में सर्वाधिक जो चंदन के वृक्ष पाए जाते हैं वो आपके पाए जाते हैं नीलगिरी पर्वत से। कहां से पाए जाते हैं? नीलगिरी पर्वत से। आपने एक फिल्म देखी होगी और उसका नाम था पुष्पा। पुष्पा फिल्म को देखा होगा, झुकेगा नहीं। तो वो फिल्म थी वो किस पर आधारित थी? चंदन के वृक्षों पर ही आधारित थी। और वो चंदन के वृक्ष आपके नीलगिरी पर्वत को क्या है दर्शाया गया था। तो Rajasthan में सर्वाधिक जो चंदन के वृक्ष हैं वो कहां से पाए जाते हैं दोस्तों, तो वो है आपकी खमनौर की पहाड़ी। दूसरा पूछता है कि यहाँ पे और क्या है, तो यहाँ पर एक है चैती दमस्क गुलाब के फूल की खेती।
चैती दमस्क गुलाब के फूल की खेती भी Rajasthan में की जाती है, तो वो खमनोर की पहाड़ियां यानी कि खमनोर Rajsamand में की जाती है। अब यहां से ये नदी खमनोर से निकलती है दोस्तों। खमनोर से निकलने के बाद Chittorgarh, Chittorgarh के बाद में Bhilwara, Bhilwara के बाद में Ajmer, Ajmer के बाद में दोस्तों Tonk, और Tonk के बाद में है Sawai Madhopur. और इसके बाद ये नदी कौन सी नदी में मिल जाती है, तो उस नदी का नाम है Chambal नदी। तो इस नदी का नाम है दोस्तों Chambal नदी। तो अगर आपसे पूछ ले कि Chambal नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, तो Chambal नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी को दोस्तों कौन सी है, तो उस नदी का नाम है Banaas नदी। Banaas नदी Rajasthan के कितने जिलों में बह रही है, तो Banaas नदी Rajasthan के छह जिलों के अंतर्गत बहती है। सबसे पहले Rajsamand, Rajsamand के बाद में है Chittorgarh, Chittorgarh के बाद में है Bhilwara, Bhilwara के बाद में है Ajmer, Ajmer के बाद में है Tonk, और Tonk के बाद में है Sawai Madhopur, Sawai Madhopur. तो ये इस नदी का हो गया प्रवाह क्षेत्र। तो अगर आपसे पूछ ले कि Banaas नदी Rajasthan के कितने जिलों से बहती है, तो कितने जिलों से बहती है दोस्तों, तो वो बहती है आपकी छह जिलों से। एक है Rajsamand, दूसरा Chittorgarh, तीसरा Bhilwara, Ajmer, Tonk और एक है आपका Sawai Madhopur. इन सभी जिलों से जो नदी बह रही है और उस नदी को कहते हैं अपन Banaas नदी। अब जो Banaas नदी है Rajsamand से निकलती है खमनोर की पहाड़ियों से। यहां से निकलने के बाद इस नदी पर एक डैम बना हुआ है और जो बांध बना हुआ है वो बना हुआ है आपका, ये बांध बना हुआ है Rajsamand में, और इस बांध का नाम है नंद समंद बांध, नंद समंद बांध। तो अगर आपसे पूछ ले नंद समंद बांध कौन सी नदी पर बना हुआ है, तो ये बना हुआ है दोस्तों कौन सी नदी है, जैसे बांधों की अगर बात कर लेते हैं कि इस नदी पर बांध कितने हैं, तो इस नदी पर बांध हैं चार प्रमुख बांध हैं। एक है आपका नंद समंद बांध, नंद समंद बाँध, और ये है Rajsamand में। इसे Rajsamand की लाइफलाइन कहा जाता है। Rajsamand की लाइफलाइन किससे कहा जाता है, यानी कि जीवन रेखा कौन से बाँध को कहा जाता है दोस्तों? तो जीवन रेखा के नाम से जाना जाता है और इस बाँध का नाम है नंद समंद बाँध। दूसरा बाँध Chittorgarh में इस नदी पर बना हुआ है। दूसरे बाँध की अगर बात करते हैं तो ये Chittorgarh है और Chittorgarh में एक नाम सुना होगा आपने, मातृकुंडिया बाँध। कौन सा बाँध है दोस्तों? तो इस बाँध का नाम है मातृकुंडिया बाँध। और मातृकुंडिया बाँध है आपका Chittorgarh में। तो दूसरा बाँध कौन सा है दोस्तों? तो उसका नाम है मातृकुंडिया बाँध। मातृकुंडिया बाँध। और ये है आपका Chittorgarh में है और इसे मेवाड़ का या Rajasthan का हरिद्वार कहा जाता है। तो क्वेश्चन यहां से बहुत बार पूछा है कि Rajasthan का या मेवाड़ का हरिद्वार कौन से कौन से को कहा जाता है? तो मातृकुंडिया जो स्थान है इसे मेवाड़ का हरिद्वार या Rajasthan का हरिद्वार के नाम से जाना जाता है। तीसरा जो बाँध है दोस्तों इस पे, और उस बाँध का नाम है, ये बनता है आपका Tonk में, और इस बाँध का नाम है बीसलपुर बाँध। बीसलपुर बाँध। और एक बाँध है इस पर Sawai Madhopur में, और इस बाँध का नाम है ईसरदा बाँध। ईसरदा बाँध। तो इस पर बांधों की संख्या कितनी होगी दोस्तों? चार है, तीन है आपका बीसलपुर, बीसलपुर बाँध। इसके बारे में बहुत सारी विशेषताएँ, क्योंकि एक तो कहां पर है ये Tonk में। एक विशेषता है यह Rajasthan की सबसे बड़ी पेयजल परियोजना है। तो अगर आपसे पूछ ले कि Rajasthan की सबसे बड़ी पेयजल परियोजना कौन सी है, तो वो है बीसलपुर बाँध परियोजना। और इससे Rajasthan के कितने जिलों की जलापूर्ति होती है, तो इससे एक है आपका Jaipur, एक है नागौर, एक है Tonk, Jaipur, नागौर, Tonk और एक है आपका Ajmer. इन सभी जिलों की जो जलापूर्ति होती है दोस्तों, तो वो कौन सी परियोजना के द्वारा होती है, तो उसका नाम है बीसलपुर बाँध परियोजना। बीसलपुर बाँध परियोजना। तो इस परियोजना का नाम है दोस्तों बीसलपुर बाँध। अब जो बीसलपुर बाँध है ये कंक्रीट से बना हुआ है, ये क्वेश्चन भी पूछा है कि Rajasthan में कंक्रीट से निर्मित बाँध कौन सा है? तो कंक्रीट से निर्मित जो बाँध है, उस बाँध का नाम है दोस्तों बीसलपुर बाँध। और इस बाँध में भाई साहब पाई जाती है रंगीन मछलियाँ। Rajasthan में रंगीन मछलियों के लिए प्रसिद्ध बाँध कौन सा है? तो वो है आपका बीसलपुर बाँध। और फोर्थ नंबर पर इसका एक बाँध है, उसका नाम है ईसरदा बाँध। और ईसरदा बाँध है आपका Sawai Madhopur में। Sawai Madhopur के अंतर्गत एक बाँध है दोस्तों, और उस बाँध का नाम क्या है? ईसरदा बाँध। तो अगर आपसे पूछ ले कि Banaas नदी पर Rajasthan की सबसे बड़ी जो पेयजल परियोजना है, और उस परियोजना का नाम क्या है दोस्तों? बीसलपुर बाँध परियोजना। लेकिन अगर आपसे पूछ ले कि Rajasthan की सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना कौन सी है, सिंचाई परियोजना है उसका नाम है IGNP, Indira Gandhi नहर परियोजना। Rajasthan एवं भारत की सबसे बड़ी पेय सिंचाई परियोजना है और पेयजल परियोजना Rajasthan की सबसे बड़ी है, उसका नाम है बीसलपुर बाँध परियोजना। तो कौन सी है दोस्तों? बीसलपुर बाँध परियोजना है। तो ये चार बाँध कौन सी नदी पर बने हुए हैं? तो ये चारों जो बाँध हैं वो आपके Banaas नदी पर बने हुए। इसके बाद नेक्स्ट अगर अपन बात करते हैं इस नदी की, कि इस पर बांधों की संख्या कितनी होगी दोस्तों? चार, नंदसमंद, मातृकुंडिया, बीसलपुर और एक हो गया ईसरदा बाँध। अब ये जो नदी है जो बीसलपुर नामक स्थान पर, बीसलपुर नामक स्थान आता है Tonk में, इस स्थान पर आकर के ये जो नदी है सर्पिलाकार आकृति में बहती है। बीसलपुर नामक स्थान पर सर्पिलाकार आकृति में कौन सी नदी बहती है? तो इस नदी का नाम होता है दोस्तों Banaas नदी। तो कौन सी नदी है दोस्तों? Banaas नदी बीसलपुर नामक स्थान पर आकर के सर्पिलाकार आकृति में बहना प्रारंभ कर देती है। अब ये जो नदी है इसके एक पूछ लेता है, जैसे इसके उपनाम कौन कौन से हैं? Banaas नदी के उपनाम कौन कौन से हैं? तो इसके जो उपनाम है दोस्तों, एक नाम है वर्णासा, दूसरा है वशिष्ठी और एक नाम है Van Ki Aasha.
तो बनास नदी के तीन उपनाम है, एक है वर्णासा, दूसरा है वशिष्ठी और तीसरा है Van Ki Aasha. ये तीनों जो नाम है वो कौन सी नदी के उपनाम है दोस्तों? तो ये है आपके बनास नदी के उपनाम, बनास नदी के उपनाम है। अब जो बनास नदी है इसकी कुल लंबाई कितनी है? तो इसकी कुल लंबाई है दोस्तों 512 किलोमीटर है। और जो 512 किलोमीटर पूरी जो लंबाई है ये पूरी Rajasthan में है, इसलिए इस नदी को कहते हैं Rajasthan की, Rajasthan में बहने वाली, Rajasthan की Rajasthan में बहने वाली सबसे लंबी नदी, सबसे लंबी नदी है। और उस नदी का नाम है बनास नदी, क्योंकि ये पूरी कितने किलोमीटर बह रही है दोस्तों? 512 किलोमीटर बहती है। अब जो बनास नदी है इस नदी के संदर्भ में और भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछता है। जैसे एक जो बनास नदी के संदर्भ में पूछेगा वो पूछेगा इसकी सहायक नदियों के संदर्भ में कि जो सहायक नदियां हैं कौन-कौन सी सहायक नदियां हैं और कहां-कहां से आकर के मिलती हैं। जैसे इसकी जो सहायक नदियों की अगर बात करते हैं कि बनास नदी की सहायक नदियां कौन-कौन सी हैं, बनास नदी की सहायक नदियां कौन-कौन सी हैं, तो एक है बेड़च, कोठारी, खारी, मेनाल, मोरेल, डाई, मानसी नदी। अब एक नदी तो है ये दोस्तों मानसी नदी, ये तो बनास नदी की सहायक नदी है। एक नाम सुना होगा आपने मानसी नदी, और ये जो किसकी सहायक थी, तो ये जो नदी थी वो साबरमती की सहायक नदी है। और ये जो नदी है वो किसकी सहायक नदी है? बनास नदी की सहायक नदी है। बनास नदी की सहायक नदियों की अगर बात कर रहे हैं अपन तो एक है बेड़च, कोठारी, खारी, मेनाल, मोरेल, डाई और एक नाम होता है मानसी नदी। अब इसके बाद अपन बात कर रहे थे मैप के माध्यम से कि इसकी जो सहायक नदियां हैं वो कहां कहां से आकर के मिलती हैं। जैसे बनास नदी की सबसे जो प्रमुख नदियों में आती है और उस नदी का नाम होता है बेड़च नदी। कौन सी नदी है दोस्तों? तो उस नदी का नाम है बेड़च नदी। तो इसको अपन कह रहे हैं बेड़च नदी।
अब जो बेड़च नदी है, ये आपकी निकलती है गोगुंदा की पहाड़ियों से। कहां से निकल रही है दोस्तों? तो ये निकल रही है Rajsamand के नीचे है साइड में, उसका नाम है उदयपुर। उदयपुर में एक पहाड़ियां हैं और इनका नाम है गोगुंदा की पहाड़ियां, गोगुंदा की पहाड़ी। और गोगुंदा की पहाड़ी है दोस्तों उदयपुर में। और यहां से एक नदी निकलती है और उस नदी को कहते हैं बेड़च नदी। सबसे पहले ये बेड़च नदी के रूप में नहीं निकलती, जब ये निकलती है उस समय इस नदी का नाम होता है आयड़ नदी। क्या नाम होता है दोस्तों? तो उस समय इस नदी को कह देते हैं आयड़ नदी। लेकिन जैसे ही ये उदय सागर झील से बाहर जाती है और जाकर के ये मिल जाती है Chittorgarh के, Chittorgarh के बाद में एक स्थान है Bhilwara, और जहां Bhilwara में मिलती है उस स्थान का नाम है बीगोद। और बीगोद आता है आपका Bhilwara में, और यहां से एक नदी मिलती है, उस नदी का नाम है दोस्तों, इसको कहते हैं बेड़च नदी। अब बेड़च जो नदी है इसका प्रारंभ में नाम है आयड़ नदी। प्रारंभ में इसका नाम क्या है दोस्तों? आयड़ नदी। और यहां पर एक झील है, उसका नाम है उदय सागर झील। तो क्वेश्चन यहां से बहुत बार पेपरों में पूछे हुए हैं कि प्रारंभ में बेड़च नदी को किस नाम से जाना जाता है। तो प्रारंभ में बेड़च नदी का नाम क्या है दोस्तों? आयड़ नदी है। उदय सागर झील के बाद इसका नाम क्या हो गया? बेड़च नदी के नाम से जाना जाता है। और इस नदी के किनारे उदयपुर में एक सभ्यता विकसित हुई है और उस सभ्यता का नाम है दोस्तों आहाड़ सभ्यता। आहाड़ सभ्यता, आहाड़ सभ्यता को कहते हैं ताम्रवती नगरी। आहाड़ सभ्यता का नाम क्या है? ताम्रवती नगरी। क्योंकि Rajasthan में ताम्रयुगीन सभ्यताओं की जननी गणेश्वर सीकर को कहा जाता है और Rajasthan में ताम्रवती नगरी के नाम से जाना जाता है, वो आहाड़ सभ्यता को जाना जाता है। और आहाड़ सभ्यता आपकी उदयपुर में कौन सी नदी के किनारे स्थित है दोस्तों? तो उस नदी का नाम है आयड़। और उदय सागर झील के बाद इस नदी का नाम हो जाता है बेड़च नदी। कौन सी नदी है दोस्तों? बेड़च नदी। इसके बाद ये जो नदी है बीगोद नामक स्थान से जाकर के Bhilwara में आता है, ये मांडलगढ़ तहसील में, और यहां पर आकर के ये Banaas में मिल जाती है। और यहीं पर इसकी एक सहायक नदी है Banaas की, और उस नदी का नाम है मेनाल नदी।
ये नदी भी बीगोद नामक स्थान पर मिलती है और यहाँ बनास, मेनाल और बेड़च नदी के द्वारा त्रिवेणी संगम होता है। तो अगर आपसे पूछ ले बीगोद नामक स्थान पर त्रिवेणी संगम कौन कौन सी नदियों के द्वारा होता है, तो कौन कौन सी दोस्तों? मेनाल है, एक है आपकी बेड़च है और एक कौन सी आपकी बनास नदी है। तो इन नदियों के द्वारा जो त्रिवेणी संगम होता है वो आपका बीगोद नामक स्थान पर होता है। इसके बाद एक मध्य प्रदेश से इसकी एक सहायक नदी आती है दोस्तों, और उस नदी का नाम है गंभीरी नदी। गंभीरी नदी ये आकर के सबसे पहले ये उदयपुर में बहती है बेड़च, उदयपुर के बाद Chittorgarh और Chittorgarh के बाद में जाती है Bhilwara, तीन जिलों में। तो Chittorgarh में आकर के गंभीरी नदी आकर के मिल जाती है बेड़च में, और जहां से मिलती है उसको कहते हैं सामेला। एक नाम सुना होगा आपने, सामेला क्या है? तो सामेला जहां नदियां मिल जाती हैं दो, सामेला कहलाता है। तो सामेला से जाकर के Chittorgarh में जाकर के गंभीरी नदी मिल जाती है और यहां पर एक बांध बनता है, उस बांध का नाम सुना होगा आपने, घोसुंडा बांध। एक बांध है दोस्तों, उसका नाम है घोसुंडा बांध, और यह है आपका Chittorgarh में। घोसुंडा जो बांध है वो आपका Chittorgarh में बना हुआ है। फिर इसके बाद बेड़च नदी की और भी सहायक नदी है, जैसे एक नदी का नाम सुना होगा बागन नदी, और एक नदी का नाम है गुजरी नदी। और ये सभी जो नदियां हैं वो बेड़च नदी की सहायक नदी हैं। गंभीरी बागन परियोजना का संबंध है आपका Chittorgarh जिले से है, गंभीरी परियोजना का संबंध है वो भी Chittorgarh जिले से है, और गुजरी परियोजना है वो भी आपकी Chittorgarh में ही आती है। और ये सभी जो नदियां हैं वो आपकी किसकी सहायक है दोस्तों? तो ये बेड़च, और ये सभी बेड़च में जाकर के किसकी हो जाती हैं? बनास नदी की सहायक नदियां हो जाती हैं। किसकी सहायक नदियां हो गई दोस्तों? बनास नदी की। इसके बाद एक दूसरी जो नदी है इसकी, और उस नदी का नाम सुना होगा आपने, कोठारी नदी। तो एक नदी है दोस्तों कोठारी नदी, और एक पहाड़ियों के नाम सुने होंगे दिबेर की पहाड़ियां। दिबेर की पहाड़ी आती है आपकी Rajsamand में, और यहां से एक नदी निकलती है, उस नदी का नाम है कोठारी नदी। कोठारी नदी, और ये आकर के Bhilwara में जाकर के मिल जाती है। इस नदी का नाम हो गया कोठारी नदी। कोठारी नदी जो है, इस नदी पर Bhilwara में एक सभ्यता है दोस्तों, और उस सभ्यता का नाम है बागौर सभ्यता। तो अगर आपसे पूछ ले बागौर सभ्यता कौन सी नदी के किनारे स्थित है, तो कोठारी नदी के किनारे स्थित है। कौन से जिले में स्थित है, तो वो आपका Bhilwara जिला है। इस नदी पर एक बांध बना हुआ है Bhilwara में, और उस बांध का नाम है दोस्तों मेजा बांध।
मेजा बाँध। और जो मेजा बाँध है, इसको Rajasthan का कहते हैं ग्रीन माउंट। मेजा बाँध को क्या कह दिया दोस्तों? मेजा बाँध को कह दिया Rajasthan का ग्रीन माउंट। Rajasthan का ग्रीन माउंट कौन से बाँध को कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपका मेजा बाँध को कहा जाता है। कौन से बाँध को कहा जाता है दोस्तों? मेजा बाँध कौन सी नदी पर है? कोठारी नदी पर। और कोठारी नदी आकर के किसमें मिल जाती है? तो ये आपकी मिलती है Banaas नदी में आकर के मिल जाती है। अब इसके बाद इसकी एक और सहायक नदी है और उस सहायक नदी का नाम है दोस्तों खारी नदी। इस नदी का नाम है दोस्तों खारी नदी। तो खारी नदी भी इसकी सहायक नदियों में आती है। खारी नदी निकलती है आपकी बिजराल की पहाड़ियों से। बिजराल की पहाड़ियाँ आती हैं Rajsamand में, Rajsamand. और यहाँ से एक नदी निकलती है, उस नदी का नाम है खारी नदी। कौन सी नदी है दोस्तों? खारी नदी। और ये नदी यहाँ से निकलने के बाद Tonk में एक स्थान आता है, उस स्थान का नाम है राजमहल। Tonk में एक स्थान है दोस्तों, उस स्थान का नाम क्या है? राजमहल। और राजमहल नामक स्थान पर जाकर के तीन नदियाँ मिलती हैं। एक का नाम होता है खारी, दूसरे का नाम होता है डाई और एक हो जाती है Banaas. और यहाँ पर भी इस नदी पर एक त्रिवेणी संगम होता है। तो खारी, Banaas और डाई नदी के द्वारा जो त्रिवेणी संगम होता है वो कौन से स्थान पर होता है? तो वो होता है आपका राजमहल Tonk में। इसके बाद जो Banaas नदी है, Banaas जो नदी है, इस नदी में आकर के एक नदी मिलती है, उस नदी का नाम होता है Chambal. कौन सी नदी है दोस्तों? Chambal है। और Chambal में जाकर के एक नदी मिलती है Banaas, और यहाँ पर एक स्थान है, उसका नाम है Rameshwar. और यहाँ पर भी त्रिवेणी संगम होता है Chambal, Banaas और सीप नदी के द्वारा। ये तीन त्रिवेणी संगम Banaas पे प्रमुख हो गए। एक हो गया Rameshwar, दूसरा हो गया आपका राजमहल में, और तीसरा हो गया आपका बीगोद में। लेकिन एक और इस पे त्रिवेणी संगम होता है, वो होता है Tonk में ही, और उसका नाम सुना होगा आपने जोधपुरा। जोधपुरा एक सभ्यता है, वो Jaipur में है, और जोधपुरा पर जो त्रिवेणी संगम होता है वो आपका Tonk में है, जो मानसी नदी के द्वारा इस पे क्या है, त्रिवेणी संगम होता है। इसके बाद इसकी एक सहायक नदी है, इस पर Ajmer में एक परियोजना भी है और उसका नाम सुना होगा आपने, नारायण सागर परियोजना।
नारायण सागर परियोजना का संबंध कौन से ज़िले से है? तो वो है आपका Ajmer से। कौन सी नदी से है? तो वो है आपका खारी नदी से। इसके बाद इसकी एक सहायक नदी है और उस नदी का नाम है मोरेल नदी। और जो मोरेल नदी है, इस पर Sawai Madhopur में एक बाँध बना हुआ है, उसका नाम है मोरेल बाँध। मोरेल बाँध। तो क्वेश्चन इसमें त्रिवेणी संगम भी पूछ सकता है कि जो त्रिवेणी संगम है वो कहाँ कहाँ पर होते हैं कौन कौन से हैं। तो इनको अपन याद करने की ट्रिक भी याद कर सकते हैं। जैसे तीन प्रमुख त्रिवेणी संगम आते हैं। बनास नदी पर, बनास नदी पर त्रिवेणी संगम त्रिवेणी संगम। तो त्रिवेणी संगम कौन से हैं दोस्तों? तो एक हो गया बीगोद में और बीगोद है आपका Bhilwara में। और यहाँ पर जो त्रिवेणी संगम होता है उसको अपन कह सकते हैं एम बी बी एस। याद करने की जो ट्रिक है उसका नाम है एम बी बी एस। और एम बी बी एस कहां पर है? बीगोद Bhilwara में। एम से होता है मेनाल, वैसे होता है बेड़च और वैसे होता है बनास। तो इन तीन नदियों के द्वारा जो त्रिवेणी संगम होता है वो होता है दोस्तों बीगोद में। दूसरा जो त्रिवेणी संगम है ये होता है राजमहल Tonk में। राजमहल Tonk के अंतर्गत होता है और इसको अपन कह देते हैं खाबड़, खैसे खारी, वैसे बनास और डैसे होती है डाई। तो ये तीन नदियों के द्वारा जो त्रिवेणी संगम होता है वो होता है दोस्तों राजमहल Tonk के अंतर्गत। और तीसरा जो प्रमुख त्रिवेणी संगम है उसका नाम है Rameshwar और ये है आपका Sawai Madhopur में। Sawai Madhopur में होता है और इसको अपन इस ट्रिक के माध्यम से याद कर सकते हैं। सीबीएसई का एक बोर्ड होता है भाई साहब। सी से होता है Chambal, वैसे होता है बनास और से से होता है सीप। तो इन तीन नदियों के द्वारा जो त्रिवेणी संगम होता है वो होता है आपका Rameshwar Sawai Madhopur में, राजमहल Tonk में होता है खारी, बनास और डाई नदी के द्वारा, बीगोद Bhilwara में होता है मेनाल, बेड़च और बनास नदी के द्वारा त्रिवेणी संगम होता है। तो एक बार फिर दोबारा से देख लेते हैं एक बार कि जो बनास नदी है इसका उद्गम स्थल कहाँ से था दोस्तों? तो इसका उद्गम स्थल है खमनोर की पहाड़ियों से। खमनोर की पहाड़ियां हैं आपकी Rajsamand में, और खमनोर की जो पहाड़ियां हैं यहाँ चंदन के वृक्ष पाए जाते हैं। यहाँ चैती दमस्क गुलाब के फूल की भी खेती की जाती है। यहां से निकलती है, यहां से निकलने के बाद जाती है Chittorgarh, Chittorgarh के बाद में दोस्तों Bhilwara, Bhilwara के बाद में है Ajmer, Ajmer के बाद में है Tonk, और Tonk के बाद में है Sawai Madhopur, और इसके बाद में जाकर के ये Chambal नदी में जाकर के Rameshwar नामक स्थान पे इसमें त्रिवेणी संगम हो जाता है। इसमें जो बना बांधों की बात करी थी अपन ने कि इस पे बांध कौन कौन से दोस्तों, तो जैसे एक तो इसकी उपनाम एक था वर्णासा, वशिष्ठी, Van Ki Aasha. इसकी कुल लंबाई थी 512 किलोमीटर। और ये जो नदी है Rajasthan का, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है अभी पेपर में, Rajasthan का सबसे बड़ा नदी बेसिन कौन सा है? तो Rajasthan का सबसे बड़ा जो नदी बेसिन है जो Banaas नदी का है, जो Rajasthan के 13 जिलों में फैला हुआ है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि Rajasthan में सर्वाधिक नदी बेसिन वाली नदी है, सबसे बड़े बेसिन वाली, तो पहले ऑप्शन में Chambal ही मिलता है, लेकिन Chambal नहीं है। और राइट जो आंसर है वो कौन सा है दोस्तों? तो उसका नाम है Banaas नदी, क्योंकि इसका जो बेसिन है वो कितने जिलों में फैला हुआ है? 13 जिलों में फैला हुआ है। इसके बाद इसमें बांधों की बात कर रहे थे अपन, सहायक नदियों की बात करी, बेड़च, कोठारी, खारी, मेनाल, मोरेल, डाई और मानसी, ये सभी जो नदियां हैं वो आपकी Banaas की सहायक हैं। बांधों की बात करी थी, इसमें चार बांध थे। एक था दोस्तों नंदसमंद, जो था Rajsamand में, इसे Rajsamand की जीवन रेखा, लाइफ लाइन का मतलब होता है जीवन रेखा के नाम से जाना जाता है। मातृकुंडिया बांध, ये भी Chittorgarh में है, रासमी गांव Chittorgarh में, और इसे Rajasthan का या मेवाड़ का हरिद्वार कहा जाता है। अगर आपसे पूछ ले कि मेवाड़ का हरिद्वार कौन से स्थान को कहा जाता है, तो उसका नाम है मातृकुंडिया बांध है, और यह है आपका Chittorgarh में। तीसरी विशेषता बीसलपुर बांध की पूछता है कि बीसलपुर बांध Rajasthan की सबसे बड़ी पेयजल परियोजना है। इससे Rajasthan के चार जिलों की जलापूर्ति होती है, Jaipur है, Tonk है, नागौर है और Ajmer है। इसमें यह भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि Rajasthan का कंक्रीट से निर्मित बांध कौन सा है, तो यह भी आपका बीसलपुर है। और इस बांध में रंगीन मछलियां पाई जाती हैं। इस बांध में कैसी मछलियां पाई जाती हैं दोस्तों? तो वो आपकी रंगीन मछलियां पाई जाती हैं। और चौथा जो बांध है उसका नाम है ईसरदा बांध है, और यह है आपका Sawai Madhopur में। तो ये थी आपकी Banaas नदी, और इसके बाद में जो अगले सेशन में पढ़ेंगे तो वो नेक्स्ट नदी पढ़ेंगे। धन्यवाद।